मेशकार दोस्तों वेलकम टू माई चैनल आज हम CBAC क्लास 12 का मैट्स का चप्टर पढ़ेंगे मैट्रिस और आज इस वीडियो के इंदर हम इंटोड़क्शन भी पढ़ेंगे और एक्सराइज 3.1 को भी सॉल्व करेंगे तो स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले जैसे आप एक चैप्टर का नाम बढ़ते हैं आप सोचते हैं अखरी है क्या चीज़ ठीक है तो मैट्रिक्स is an ordered rectangular array of number of functions the number of functions are called the elements or the entries of the matrix मैट्रिक्स क्या होता है मैट्रिक्स एक rectangular array होता है array का मतलब क्या होता है कि collection of numbers या फिक collection of objects दो क्या होता है matrix एक order यार 인की order के अंदर जब हम्रेंज करते है नमबर या फिर functions को तो उसका जो rectangular एक combination होता है rectangle reference encant result to the rectangle array यानि जो rectangular collection होता है now we the functions का और यह जो number of functions होते है की Natolph geben hybrid array के अंदर गांट किए जाता है ता उनहीं या पर जो नमबर या function से हुन्हें variable कहते हैं या फिर entries कहते हैं क्या समझ में आपको गिजो matrix है वो एक order होता है matrix order होता है किस चीज़ का होता है number या फिर functions का और जो ओर इस जो अरेंजमेंट होती है Rectangular array के रूप में होती है अरे जो number order rectangular array होगा यानी कि order rectangular collection होगा नमबर या फिर functions का number तो हमने पता है function जैसे की sign function हो गया cause function हो गया 10 हो गया caught हो गया sec हो गया सब क्यों के functions है the number of functions और जब हम ये matrix form करते है rectangular array के रूप में उसे लिखते है तो यह तो यह नमबड़ और पता होगर तभी हम exercise को solve कर सकते हैं तो यहाँ पर लिखते हैं देखो सबसे पहले आपको पता होना अच्छी कि आखे रोज क्या होती है और कॉलम क्या होती है मालो आपको एक A यहाँ पर करके given है क्या given है आपको एक matrix given है जब हम matrix लिखते हैं इस तरह हम यह वारे जो हमाई पर square packet होते हैं उसके अंदर लिखते हैं ठीक है और यहाँ पर आप जो elements लिखते हो जैसे कि यहाँ पर लिख दिया 15,6,10,2,13,5 इनके बीच में आपको कोई कॉमा नहीं लगाना होता है ठीक है कहीं आप यहाँ पर कॉ एक combination बना दिया ठीक है वो भी एक order के अंदर ठीक है अब यह जो आपका एक element है क्या है यह एक element है या फिर आप इसको क्या कह सकते है entries भी कह सकते हैं तो यहाँ पर प्रतेक एक-एक number या फिर एक-एक function जो इस matrix के अंदर present होगा उसे element या फिर entry कहेंगे उस matrix का अब रही बा होता है यह क्या होता है हमारी यह column होता है और जब हमारा horizontal होता है यह हमारा row होता है ठीक है यह आपको पता होना चाहिए vertical मतलब ऐसे straight हो और horizontal मतलब इस तरह से हो ठीक है मतलब यह जो ऐसे होता है यह हमारी row होती है और यह जो ऐसे है vertically यह हमारे column होते है ठीक है तो यह हमारा एक कॉलम है, यह क्या अपना फर्स्ट कॉलम है, उसी इतने यह हमारे क्या सेकंड कॉलम है, और यहां पर कितनी रोज है, यह पहली रो है, फर्स्ट रो, यह पूरी सेकंड रो है, और यह पूरी थर्ड रो है, यह जो चैप्टर है, बहुती जादा इजी चैप्टर है, बस आ तो देखो हमने रो भी लिख दी कॉलम भी लिख दी है अब देखो हमाई पर समय यह भी पता चल गया कि रो कॉन से होती है कॉलम कॉन से होते है वाखी इनका कुछ तो काम होगा है कि कितनी रोज है कितने कॉलम है इससे हमें पता चलता है order of a matrix कि यहां से पता चलता है कि matrix का ही जो order है वो क्या है ठीक है अगर आपको कभी confusion हो कि कौन सा हमारा column में कौन सा row है तो देखो जो vertical होता है यह हमारा column है horizontal होता है वो हमारी row है देखो जब आप h लिखते हो तो बीच में यह आप लगाते हो तो यह क्या ऐसे लेटा हो है तो यह क्या row है वर्टिकल में आप T लिखते हो ऐसे लिखते हो T तो T क्या हमारा column है ठीक है जो हमारा ऐसे vertical रहेगा जो ऐसे सीधा है वो हमारी column है और जो हमारा ऐसे लेटा हो है वो horizontal होता है यानि कि वो row है ठीक है order of a matrix होता है इसके मेन रोल के इसका होता है rows और columns का इससे हमें पता चलता है कि matrix का order क्या है ठीक है तो देखो अगर आपको कोई एक matrix given है जैसे आपको A is equal to आपको यहां पर given है 5, 4, 3 और 2 यहां पर given है ठीक है अब यहां पर बता हो कि कितने number of rows है और कितने number of columns है अक column 2 columns से तो जो है जो कितने जो हम कितनी सारी rows होते हैं यह अंगिनत रोस हों सकती है जैसे हम नेंगर notice यह तो आधी ऐगे जाएगे जाती जाएगे हमें ने ही पता कहां तक जाएंगी है हम कितनी भी तो रोस बना सकते हैं तो उसको हम M से डिनोट करेंगे, उसी तरह हम कितने भी कॉलम बना सकते हैं, वो N से डिनोट करेंगे, ठीक है, M क्या होता है, टोटल नंबर ओफ रोस, उसी तरह N क्या होता है, टोटल नंबर ओफ कॉलम्स, टोटल नंबर ओफ कॉलम्स, ठी है अगर आपको कहें कि order क्या है इस matrix का आपको करना क्या है आपको simply दोनों को multiply कर दिना है यानि कि order क्या होता है order of a matrix order of a matrix होता है total number of rows into में total number of columns ठीक है तो यहां पर कितना हमारा order बनेगा यहां पर बनेगा two into two यानि कि order कितना है four है ठीक है अब देखो यह कहना specific representation होता है किसी भी चीज़ का उसी तरह यह पर order of a matrix का भी एक representation होता है ठीक है यह जो elements है देखो हमने क्या किया 5 3 4 और 2 इसका general form क्या होगा ठीक है इसका general form यह कौनसे हमारे row के अंदर है यह हमारे first row के अंदर है यानि की one row और यह कौनसे column के अंदर है one column के अंदर है यानि की one उसी तरह जब second element की बात आती है तो यह कौनसी row के अंदर है यह first row के अंदर है कौन से column की अंदर है second column की अंदर है उसी तरहında कौन सी row की अंदर है second row की अंदर है Came आपको फाइंड करना है A11 क्या है मतलब ऐसा element जो first row में हो and first column में हो तो first row में है first column में है क्या है हमारा यह हमारा 5 ठीक है उसी तरह कहा बेंट आपको A12 निकालना है तो first row में कौन सा है यह दोनों है अब second column में कौन सा है इन दोनों में से 4 है ठीक है यानि कि a12 के 4 है ठीक है तो इस तरने इनका representation भी होता है अभी हमने लिख तो दियाँ अब मैंने अ11 तो लिख दिया आपको समझ भी आ गया कैसे लिखा हमने कैसे लिखा पहले हमने लिखा कौन सी रो की अनदर है फिर हमने लिखा कौन से कॉलम के अंदर है तो इसको represent करने के लिए हम लिखते है A I J A I J का मतलब क्या होता है I होता है हमारा row क्या होता है row और J क्या होता है हमारा column M और N क्या थे हमारे M और N थे total number of rows और total number of columns यहाँ पर हम save row लिखते हैं और column लिखते हैं कि जो element है वो कौन से row के अंदर है और कौन से column के अंदर है इस तरह इसको लिखते हैं अब यह जो पूरा element होता है हम छोटा से लिखते है M into N यह क्या होता है हमारे given matrix का तो हमने यह पर क्या देखा यह जो हमारा A हमारा matrix होगा A, I, J मतलब कोई भी जो element है यह कितने भी element हो सकते है यानि कि यह एक तरह से मेटरिक्स है यह M into N क्या होता है M into N क्या होता है इसका order होता है ठीक है तो इस तरह हम हमारी matrix को लिखते है जहाँ पर यह जो I की value होती है यह क्या होती है हमारी यह I की range हो गई उसी तरह J की भी एक range होती है उसी तरह हमारे जो I और J है दोनों के दोनों belong करते है natural number को जो I होगा वो बड़ा होगा या equal होगा 1 से और चोटा या फिर equal होगा M के उसी तो J होता है यह greater than equal to 1 होगा या फिर less than equal to N होगा यह हमारा जरूर है ठीक है अभी आपने order तो सीख लिया इसका example भी देखते है कि किस तरह निकालेंगे अगर आपको यहाँ पे given है 15, 10, 13, 6, 2 और 5 ठीक है अगर आपको कह दे कि इसका क्या बताना है आपको order बताना है अगर आपको order बताना है किस तरह से order बताएंगे हमने देखा order कैसे निकलता है M into N निकलता है तो यह कितनी rows है 1, 2, 3 यानि कि 3 in 2 में N कितना होता है number of columns 1 and 2 तो इसका कितना order बताना है 6 यह क्याएगा इसका order बताना है ठीक है तो यह आपने सेख लिया कि order किस तरह से निकालते है ठीक है तो next आगे बढ़ते हम अब हमने यह तो देख लिया कि matrix होता किया लेकिन इसके भी कुछ टाइप होते है तो अब हम देखेंगे type of matrices यानि कि जो matrices है वो किस-किस तरह की होते है तो पहला आता है column matrix तो यहाँ पर column की बात की जाए कि यह तो साफ हमें दिखाए दे रहा इसके नाम से तो देखते है कि एक ऐसा matrix जिसके ना से एक ही column present हो a matrix is set to be a column matrix if it has only one column यानि कि एक matrix जिसका एक ही column होता है उसे हम कहते है column matrix तो यहाँ लिख देते हैं आपके लिए a matrix is set to be a column matrix if it has only one column अगर उसके पास एक ही column है matrix के पास तब हम उसे matrix को column matrix कहते हैं ठीक है अब यह जो column matrix आखे यह दिखता कैसा है देखो हमने देखा था कि कोई भी जो matrix होता है मुसे ऐसे लिखते है a i j m into में n जहाँ पे m क्या था number of rows था total number of rows और n क्या था total number of columns ठीक है अगर हमारा जो matrix है अगर उसके अंदर एक ही column रहेगा तो n की जहके 1 आएगा तो हमारा जो matrix है जो column matrix है उसे हम ऐसे लिखते है a is equals to a i j m into में 1 ठीक है यानि कि उसकी a की column होगा जैसे एक्जामपल के लिए आपको दिखा देते हैं एक्जामपल जैसे आपके पास a है एक matrix है a 0 under root 2 minus 1 by 2 इस तरह से अगर आपको एक matrix गिवन है तो आप देख रहे हैं यहाँ पे पूरा एक column है और row हमारे पास 3 है ठीक है मत्तर यह कह है पास एक है column हमारा वर्टिकल होता है ठीक है एक ही वर्टिकल हमारे पास column है यहाँ पे लिखेंगे कैसे order को m into n यानि कि 3 into 1 तो यहाँ पे क्या ही जो 1 है मत्बब यह n की वैली कितनी है 1 है मत्लब यह क्या है column matrix है ठीक है बाद समझ में आगी column matrix क्या होता है एक ऐसा matrix जिसके पास एक ही column होता है ठीक है उसके बाद next आपके पास आता है row matrix क्या आता है row matrix second आता है आपके पास row matrix जिस तरह से हमाई पास column matrix होता है उसी तरह row matrix होता है यानि कि एक ऐसा matrix जिसके अंदर एक ही row present हो A matrix is said to be a row matrix if it has only one row यानि कि एक row है matrix के पास तो वो row matrix है तो यहां लिख देते हैं A matrix is said to be a row matrix if it has only one row यानि एक ऐसा matrix जिसके पास सिर्फ और सिर्फ एक row present है उसे हम कहते है row matrix ठीक है तो यहां पे गर हम B मान लेते हैं कि B हमें कोई भी एक matrix given है तो लिखेंगे B, I, J और यहां पे हम लिखते हैं M into में N M into में N क्या होता है? N हमारी rows होती है और N हमारे column होते है अगर एक row present है तो M की ज़िए हम लिखेंगे 1, 1 into में N तो यहां पे लिख देंगे 1 into में N ठीक है इसका example देखते हैं अगर आपको यहां पे कोई element है यहां पे इसके B matrix है उसके elements आपको given है 0 under root 2 minus 1 by 2 यहां पे आप देख रहें कि एक ही row है और हमारे पास 3 column है यानि यह क्या होगा 1 into में 3 ठीक है आपको पास समझ में आ रहे है हमने क्या देखा column matrix, row matrix अब हमारे पास next आता है square matrix क्या आता है square matrix यहां लिख देते हैं square matrix third type होता है इसका square matrix square matrix तो जो square matrix होता है वो एक ऐसा matrix होता है जिसके इंदर number of rows और number of columns क्या हो equal हो यानि कि a matrix is said to be a square matrix if it has equal number of rows and equal number of columns ठीक है देखो square matrix क्या होता है एक ऐसा matrix जिसके इंदर number of rows क्या हो equal हो number of column के तो यहां लिख देते हैं a matrix in which the number of rows are equal to the number of columns is said to be a square matrix एक ऐसा matrix जिसके अंदर क्या हो number of rows और number of columns equal हो हम उसे कहते है square matrix यानि कि m is equals to n होगा m क्या होता है number of rows और n क्या होता है total number of columns ठीक है आगी आपको बात समझ तो हम कैसे लिखते थे देखो हम यहां लिखते थे अगर b हमारे पास कोई भी एक matrix है हम लिखते थे bij i, j यहां पर हम लिखते थे m in 2 में n तो जिस समय हम बात कर रहे है square matrix की उस समय m और n क्या होगे equal होगे तब हम कहेंगे कि जो हमारा matrix है वो क्या है square matrix है ठीक है इसका example देख लेते है अगर आपको इस तरह से given है 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ठीक है अगर यह आपको given है यहां पर आप लिखते है order तो order क्या होता है हमारा order हमारा m in 2 में n होता है यानि number of rows कितनी rows है 1, 2, 3 into में number of columns कितने है 1, 2, 3 यानि कि total elements कितने है element 9 है और हमारा order 3 into 3 अगर आपको बोलते है यहां पर लिखना है तो आपको 3 into 3 लिखना है अगर आपसे पूछने है कितने element present है तो आप इनको multiply करके दिखा होगे कि इतने यानि कि यहां पर 9 elements present है ठीक है अब यहां पर लिख देंगे 3 into में 3 ठीक है यहां पर आप देख रहे हैं अब जो हमारा fourth type of matrix होता है वो होता है diagonal matrix एक जो diagonal matrix होता हो एक ऐसा matrix होता है जिसके अदर हम मानते है कि जो square matrix है यानि कि square matrix के लिए होता है diagonal matrix एक ऐसा square matrix जिसके क्या हो जो non diagonal element है यानि कि जो diagonal नहीं है वो सारी कि सारे element 0 हो ठीक है देखों, यहां लिखते हैं, A square matrix is called a diagonal matrix if all its non-diagonal elements are 0. एक square matrix को हम diagonal matrix कहते हैं, जब उसके non-diagonal elements क्या हो, 0 हो, ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ, देखो, यहां पर आपको बताते हैं, अगर मावला आपके बास, एक हमारे पर एक क्या है, एक matrix है, इस तरह से एक यहां पर 1 है, यहां 2 है, यहां 3 है, ठीक है, अभी देखो, यहां पर यह जो diagonal है, यह हमारा diagonal है, और इसके अलाव जितने भी, यह non-diagonal elements है, यह सारे के सारे 0 है, इसका मतलब क्या है, हमारा क्या है, यह diagonal matrix है, यह square matrix भी है, square क्यों है, क्योंकि अगर इसके order की बात करते हो, तो 3 into 3 इसका order है, यानि कि M is equal to N है, ठीक है, square matrix है, लिकिन यह diagonal matrix क्यों है, क्योंकि इसके non-diagonal elements, सारे के सारे क्या है, 0 है, ठीक है, देखो, जब कोई भी एक element होता है, वो 0 कब होता है, जब I और J equal नहीं होंगे, ठीक है, आपको बात समझे मारी, जब I और J equal नहीं होंगे, उस समय क्या होता है, हमारे पास, जैसे हम बात करते हैं, इसकी B, I, J की, यानि यह कोई element present होगा, यह कब होगा equal to 0, जब I is not equal to J, ठीक है, जब square matrix है, जिसके अंदर I और J equal नहीं है, यानि कि number of rows, और number of element equal नहीं है, उस समय क्या होगा, जो हमारे element होगा, वो 0 होगा, इस जैसे हम पर क्या है, 0 है, ठीक है, अब को बात समझ में आरही है, देखो, अगर हम इसको ऐसे लिखते हैं, अगर इसको ऐसे लिखते हो आप, यह 11 है, यह 12 है, यह 13 है, उसी तरह यह 21 है, यह 22 है, अब यह क्या है, हमारे पास 23 है, यह 31 है, यह 32 है, अब यह 33 है, अब ने देखा कि, diagonal matrix के अंदर, वो सारे के सारे elements, हमारे सारी के सारी entries, क्या होगी, 0 के equal होगी, जिसके अंदर I और J equal नहीं होगा, तो I और J, यानि कि number of rows, और number of हमारे columns कभ इक्वल है, एक तो 11 में है, या 11, उसके बाद 22 पे है, उसके बाद 33 पे है, मतलब यह सारे element, कोई ना कोई number हो सकते है, वो 0 के equal नहीं होगी, अगर यहां लिखते है, if I is equals to 0, then, B I G is not equal to 0, ठीक है, यहां पे equal है, 1 is equals to 1, इक्वल नहीं है, यानि कि यह 0 होगी, ठीक है, इस वज़े से, हमारे diagonal matrix के अंदर, non, जो हमारे पस diagonal element होते हो, सारे के सारे 0 होते है, क्योंकि यह diagonal elements जो होते है, हमारे OC के अंदर क्या होते है, I or J equal होते है, इसलिए वो ही सिर्फ non-0 होंगे, बागे सारे 0 होंगे, उस समय जो square matrix होगा, हम उसे diagonal matrix कहते हैं, ठीक है, अब फिफ्ट टाइप of matrix देखेंगे, फिफ्ट होते है, scalar matrix, ठीक है, scalar का मतलब क्या होते है, straight होना, uniform होना, एक ही होना, ठीक है, तो अब diagonal matrix is set to be a scalar matrix, if its diagonal element are equal, एक diagonal matrix को, हम scalar matrix कहते हैं, जब उसके diagonal elements equal होते हैं, ठीक है, अगर आपको एक matrix एक given है, इस तरह से कि, अगर आपको given है, यहाँ पे, 1, 1, 1, यहाँ आपको एक matrix given, आप यहाँ पे देखे रहे हो, कि जो diagonal element है, वो सारे के सारे constant है, यानि कि 1 है, इस समय यह क्या है, यह 3 into 3 है, यानि कि हमारे यहाँ पे, यह क्या है, स्क्वार मैट्रिक्स को भी रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है, जिसके अंदर, यहाँ पे इसका order क्या है, 3 into 3 है, देखो जब दोनों सेम होते हैं, इस समय हम order क्या लेते हैं, 3 लेते हैं, ठीक है, जब दोनों equal हैं, तो एक के order लेंगे, जानि कि 3 लेंगे, ठीक है, उसी तरह यहाँ पे आप देख रहे हो कि, diagonal element क्या है, equal है, यहाँ पे सारे के सारे diagonal element क्या है, equal है, जरूरी नहीं है कि वो 1 ही हो, जैसे कि यह ऐसे भी हो सकता है, under root 3, ठीक है, बस यहाँ पे यह equal होने चाहिए, यानि कि जो diagonal element है, उनको equal होना चाहिए, और यह जरूरी नहीं कि सिर्फ order number 3 के लिए ही हो, यह ऐसे भी हो सकते, इसकेलर मेट्रिक्स, यह आपका 5th type था, जो आता है 6th type of matrix, और 6th type हो होता है, identity matrix, जेसे हम I N से डिनोट करते है, ठीक है, identity matrix क्या होती है, एक ऐसा square matrix, जिसके लिज़ बस्वा आइग्रा के element होते हैं, वो सारह के सारे 1 होते हैं, यानि कि हा स्क्वार मेट्रिक्स in which elements in the diagonal are all one and rest are all zero. is called an identity matrix. ठीक है यहां पर definition में लिख दिये क्या लिखिए कि एक square matrix के अंदर जिसके अंदर क्या हो कि जो element है उसके सारे के सारे जो diagonal के element है वो one हो और बाकि सारे element zero हो उसे हम कहते है identity matrix ठीक है तो देखो अगर हमाई पस एक matrix given है जिसे हम a, i, j करके लिखते है उसके elements को m into n क्या होता है इसका order होता है इसे हम identity matrix कब कहेंगे जब यहाँ पे इसके elements क्या होंगे one होंगे कब one होंगे जब i और j equal होगा और zero होगे elements जब हमारा i is not equal to j होगा ठीक है तो देखो यहाँ पे अगर आपको मैं यहाँ से एक element ऐसे दे देती हूँ आपको एक matrix दे देती हूँ उसके element है 11, 12, 13, 21, 22, 23, 33, 32, और यह 31 यहाँ पे मैंने आपको इस तरह से element लिखके दे दी है ठीक है तो ऐसे कौन-कौन से यहाँ पे elements है जिसके अंदर i और j equal है एक यह है एक यह है एक यह है इसके अलावा कोई भी नहीं है यानि कि जो diagonal के element होंगे वो सारे की सारे 1 होंगे बाकि सारे 0 होंगे ठीक है तो यह क् जाएगा 1 0 0 0 1 0 0 0 1 ठीक है तो यह जो है यह है हमारा identity matrix यह square matrix है क्यों है क्योंकि यहाँ पे number of rows और number of हमारे जो column है वो equal है दूसरी बात इसके diagonal क्या है सारे equal है और 1 है बाकि सारे element 0 है इसलिए क्या यह identity matrix है ठीक है और अमने क्या समझा कि हरीक एक identity matrix होता है scalar matrix वो matrix जिसके अदर diagonal equal होते है और identity matrix वो matrix जिसके अदर diagonal क्या होते है और वन होते है सारे equal है मतलब है scalar matrix है लेकिन हर एक scalar matrix एक identity matrix नहीं होता इसलिए हमेशा याद रखना है कि हर एक identity matrix एक scalar matrix होता है लेकि हर एक scalar matrix identity matrix नहीं होता है ठीक है अब हमारा seventh matrix आता है zero matrix zero matrix जैसा हम नाम से समझ रहे हैं इसमें कुछ ना कुछ zero से ही होगा तो zero matrix क्या होता है अब matrix is set to be a zero or null matrix null matrix और zero matrix एक ही होता है null का मतलब होता है कि जिसके नो कुछ भी present ना हो यानि कि zero तो क्या बोल रहा है कि एक matrix को zero या फिर null matrix तब कहते हैं if all elements are zero कर सारे elements zero हो जैसे कि अगर आपके पस two into two order का एक matrix है a zero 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 इसके सारे element zero है तब हो क्या है zero matrix है उसी तरह three into three order का है बी एक matrix है इसके भी सारे element zero है तो यह matrix क्या है इसको आप null matrix या पर zero matrix कह सकते हैं ठीक है उसके बाद आता है equality of matrices equality of matrices क्या होता है कि दो matrices को equal करना same दिखाना दो matrices को हम equal तभी कह सकते हैं जब दोनों elements जो हमारे present होंगे हमारे matrices के अंदर वो क्या होंगी corresponding element के equal होंगे यानि कि corresponding element equal होने चाहिए दूसरा उनका order same होना चाहिए तभी हम दो matrices को equal दिखा सकते हैं यानि कि क्या समझा हम नहीं हाँ से two matrices अगर एक matrix A है तो Aij उसके elements होंगे and second matrices अगर आपका B है तो इसके element Bij होंगे are said to be equal if इन्हें हम equal कह सकते हैं दोनों matrices को तब कह सकते हैं equal if they have if they are of the same order अगर उनके पास same order है तब हम उनको equal कह सकते हैं दूसरा point आता है कि उनके corresponding elements जो है वो equal होने चाहिए यान कि उनके corresponding element क्या होने चाहिए same होने चाहिए बराबर होने चाहिए each element of A is equal to the corresponding element of B यानि कि अगर हम matrices A और B को equal दिखाते हैं उनके बीच में equality शो करते हैं तो क्या होना चाहिए कि दोनों के corresponding engagements है वो क्या होने चाहिए और उनको order क्या होने चाहिए same होना चाहिए तब ही हम दो matrices को equal कहेंगे ठीक है अभी जैसे मान लो आपके पास हमारे पास matrices है A, 2, 0, 3, 1 ये इसके elements है entries है उसी तरह जो B matrix है वो है 2, 3, 0, 1 तब क्या होने यहाँ पर A और matrices equal होंगे क्यों क्योंकि यहाँ पर इसका order 2 into 2 है यहाँ भी 2 into 2 है तो उनका order same है दूसरी बात इनके corresponding element equal है या 2 है या 2 है 3 है 3 है 0 है 0 है 1 है 1 है ठीक है तब ही यह 2 matrices equal होंगे अगर आपको example के लिए दिखाते हैं इसमें किस तरह के question आते हैं आपको इस तरह से दे देंगे कोई भी element आपको यह इस तरह से हमको दे दिया ठीक A, Z है उसके बाद आपको बोल दिया कि हमारे यह हमारा A है और यह हमारा B है अगर करना इन सब की value X, Y, Z, A, B और C के value तो corresponding हमें पता है कि elements equal होते हैं तो आपको करना क्या है कि आप जो corresponding element इसके equal होगा वही इसका answer वियसे X के corresponding में क्या है minus 1.5 है तो X के value के है minus 1.5 है तो Y के corresponding 0 है तो Y के अली 0, Z के equal 2 है, A के equal root 6 है, B के equal 3 है, C के equal 2 है यह क्या answer आगे यान कि इस तरह आप X, Y, Z किसी के value निकाल सकते हैं कभी होता है जब तो matrices equal होते हैं कभी equal होगे जब उनका order और उनके जो corresponding elements है वो same होगे यानि कि equal होगे ठीक है तो अब हमने पूरा introduction देख लिया है, जो हमने introduction देखा है वो हमारी exercise 3.1 से हमें पहले चाहिए तो अब हम अपनी exercise 3.1 को solve करेंगे, इसका question number 1 है, in the matrix A is equal to Y, आपको A matrix given और यह क्या है, इसकी entities हैं या फिर आप कह सकते entries हैं या फिर आप कह सकते elements है हम use करेंगे कि यह इसकी elements है, right आपको इसके 3 part given है, इसके first part है the order of the matrix, आपको क्या करना है कि यह जो आपको matrix A given है, आपको इसका order लिखना है, ठीक है तो जब हमने introduction मैंने आपको बताया, तब मैंने आपको बताया था कि order of a matrix कैसे निकालते है order of the matrix, यह कैसे निकाला जाता है, यह निकाला जाता है, total number of rows into total number of columns हमने देखा था कि जब हम total number of rows और total number of columns को multiply करते हैं, तब हमें order मिलता है given matrix का तो यहाँ पर total number of rows कितनी है, rows हमने देखा था जो horizontal होती है, वो rows होती है और जो vertical होती है, वो column होती है तो यहाँ पर 1, 2, 3, यानि यहाँ पर rows कितनी है, यहाँ पर 3 rows है, और रही बात column की 1, 2, 3, 4, यहाँ पर कितने column है, यहाँ पर है 4 columns तो यहां पर हमें order कैसे मिलेगा m into n करके m क्या था number of rows था और n क्या था total number of columns total number of rows into total number of columns क्या हो जाएगा m into n यह हो जाएगा 3 into 4 यह आपका order आगया मैंने आपको बताया था क्या बताया था कि जब हम order लिखते हैं तब हम यह बस इतना ही लिखना है 3 into 4 इसको multiply नहीं कर रहा है ठीक है जब हमें पूछे जाएगा कि आपको elements कितने ये बताने तभी आपको इसको multiply करके दिखाना है जब order पूछेंगे तब इसको multiply नहीं करना है ठीक है अब इसका second part देखेंगे इसका second part क्या बोलता है the number of elements the number of elements अब आपसे पूछा गया है कि यहाँ पे कितने elements present है यह आपसे पूछा गया है तो कितने elements present है 3 into में 4 यानि कि 12 यहाँ पे total कितने elements है 12 elements present है ठीक है अब आपको इसका third part given है write the elements आपको क्या करने जो आपको यहाँ पे बताया है कि यह elements को find करने आपको बताने की elements कौन कौन से है ठीक है तो सबसे पहली बात आती है हमारी A13 की ठीक है तो A13 क्या है कि 1st row में है और हमारा 3rd column में है यह किस तरह से लिखी जाते हैं Aig तो I क्या था हमारे row था और J क्या था तो A13 ठीक है तो यह देखो यह चो आपका matrix A है इसके अंदर A13 कौन सा है फर्स्ट रो के अंदर प्रेजेंट होना चाहिए थर्ड कॉलम के अंदर यानी 19 19 क्या है आपका A13 यहाँ पर लिख देते हैं 19 यहाँ पर मैं आपके लिए यहाँ पर लिख देती हूं आपको बार बार से उपर नहीं देहिना पड़ेगा यह है हमारा matrix A अब यहाँ पर A13 क्या है फर्स्ट रो के अंदर थर्ड कॉलम के अंदर 19 है फिर A21 यानी कि सेकंड रो के अलिमेंट है और फर्स्ट कॉलम में है जो है 35 उसके बाद है A33 यानी कि थर्ड रो और थर्ड कॉलम तो थर्ड रो यह है और थर्ड हमारे कॉलम के अंदर यह हमारा प्रेजेंट है यानी कि A33 क्या है माइनस 5, फिर A24 कौन सा है, second row के अंदर है, उसके बाद column कौन सा है 4, यानि की 1, 2, 3, 4, तो 12 क्या है, A24 है, उसके बाद A23 क्या आता है, second हमारी फिर A24 के अंदर होगा, third column, 1, 2, 3, यानि की 5 by 2, तो यह हमसे element पूछे थे, जो हमने यहाँ पर बता दिये हैं, ठीक है, इसका second question देखेंगे, if a matrix has 24 elements, what are the possible orders it can have, what if it has 13 elements, आपको क्या बोला है, कि एक matrix है, इसके पास 24 total elements है, आपको बताने कि कौन-कौन से possible orders को रख सकता है, य कोई भी जो matrix होता है, उसका order कैसे लिखते हैं, उसका order लिखते हैं, M into N करके, यहाँ पर आपको first case के अंदर क्या given है, कि जो order है, वो क्या है, 24 elements के equal है, ठीक है, यहाँ पर आपके पास कितने elements है, 24 elements है, तो यहाँ पर क्या order बन सकता है, इसका, तो 24 को आपको इस तरह से इंटू जा क्या करें, कि 24 है, 12, फिर यह 3 से जाता है, तो 3 से, 3 into 8, उसके बाद 4 से भी जाता है, 4, 6 जा, 6, 4 जा, उसके बाद जाता है, 7 से नहीं जाता है, 8 से जाता है, 8 into 3, फिर 12 into 2, उसके बाद आता है, 24 into 1, तो यह सारे possible orders हैं, जिसके अंदर आप यह, जो हमाँ पस 24 element matrix है, उसके orders बना सकते हैं, उसके बाद आप से इसी question के पूछाएं, कि अगर जो matrix है, उसके अंदर 13 element है, तो आप किस तरह से possible orders बनाएंगे, ठीक है, यहां लिख देते है, if elements, अगर आपके बास यह 13 elements हैं, ठीक है, तो आप किस तरह से order बना सकते हैं, जो 13 है, उसको हम इस इस तरह से आप इसके factors बनेंगे, उस तरह से इसके factors नहीं बनेंगे, इसलिए 1 इंटु 13 और 13 इंटु 1 किया, इसके possible orders है, ठीक है, इसको question number 3 देखते है, if a matrix has 18 elements, what are the possible orders it can have, what if it has 5 elements, फिर से यह question है, इस तरह का हमने एक और कर लिया, जो question number 2 था, हमें क्या बोला है, एक matrix है, इसके पास 18 elements है, उसके क्या possible order हो सकते है, हमें यह बताना है, और अगर यही matrix है, अगर इसके अदर सिफ और 5 elements present है, तब क्या उसके possible order होंगे, हमें यह बताना है, तो इसका answer देखते है, तो सबसे पहले हम तब के लिए order बनाएंगे, जब हमारी पस कितने elements होंगे, 18 होंगे तब उसके लिए order क्या क्या बन सकता है, order of matrix, अब हमें पता है कि 18 के factor किये जा सकते है, 1 into 18 हो गया, ठीक है, यहाँ पर 1 into 18 है, तो 18 into 1 लिख देते हैं, उसके बाद 1 के बाद 2 पे आ जाते है, 2, 9, 18 होता है, 9, 2, 18 होता है, उसके बाद 3 into 6 होता है, उसके बाद 6 into 3 होता है, य इसके possible order आगे हमारे matrix के लिए जब हमारे पास element 18 है उसके बाद जब हमारे पास element कितने है 5 है अब 5 से कोई है इसका factorization तो आप इस तरह से कर नहीं सकते तो इसको order क्या बनेगा therefore order of matrix कितना बनेगा इसका एक तो बनेगा 1 इंटू 5 और एक बनेगा 5 इंटू 1 इंटू 1 इंटू आप आप